जब क्राइस्ट ने इनको जगाने की कोशिश की तो उस समय के जो थे शासक, उनको इनसिक्योरिटी है, तो जब किसी भी प्रकार की थ्रेट आती है तो उसको खत्म करना होता है ना, तो उनको खत्म किया गया, लेकिन लोगों के अंदर तो ज्योति जग चुकी थी, तो उनके प्रति सम्मान को हम जागृत करते हैं।
जी।
तो यहाँ से हमको ये सीखना चाहिए, एक व्यक्ति को तो सहन करना पड़ता है, ये बेसिक प्रिंसिपल है। जो भी नया थॉट लेके आता है तो उसको शुरुआत में विरोध होता है और वो सहन करता है। व्यक्ति भले खत्म कर सकते पर उसके विचारों को आप खत्म नहीं कर सकते, उस विचारों को जगाना होता है। तो इस दिन के बहाने, गुड फ्राइडे हो या ईस्टर हो, इसके बहाने हम उनको विचारों को सम्मान दे रहे हैं। तो मुझे क्रिश्चियनिटी में दो तीन बातें बहुत अच्छी लगती है। एक कि उन्होंने लव, लव दाई नेबर्स कहा है, प्यार को, ईश्वरीय प्यार को खास करके उन्होंने बहुत टॉप लेवल पे रखा है।
जी।
तो ये तीनों जो इमोशंस है, mercy, forgiveness and godly love, इन तीनों को अपने जीवन में धारण करें, है ना।
और प्यार।
तो जब ऐसे फेस्टिवल आते हैं, गुड फ्राइडे, ईस्टर, उस समय लोग मौन में रहते हैं, है ना, खास विशेष करके जीसस क्राइस्ट ने अपने अंदर जो परमात्मा को याद करके, उन्होंने कभी नहीं कहा कि मैं परमात्मा हूँ। वो हमेशा बात करते थे गॉड फादर, और वो कहते थे I am the son of God. तो उन्होंने भी परमात्मा से वो शक्तियां ली है। तो हमको उनके जैसा पुरुषार्थ करके हमारे ऊपर जब ऐसी आपदाएं आती है या लोग हमको दुखी करते हैं, आज का मैं इमोशंस देख रहा हूँ एज अ काउंसलर, लोग ना रिलेशनशिप में बहुत दुखी है एक दूसरे से और कहते हैं मैं उसको छोड़ने वाला नहीं, उसने मुझे बहुत परेशान किया।
हुँ।
यहाँ पर ये बात आप देखो कि आपका दुख कितना है, आपको केवल किसी ने कुछ बोला होगा, लेकिन यहाँ पर खिले ठोके जा रहे हैं, उसके बावजूद भी आपके दिल से उनको श्रापित करने के बोल निकलने के बजाय उनके प्रति आप रहम भाव इमर्ज कर रहे हैं।
जी।
तो ये बहुत बड़ी एनर्जी है, बहुत बड़ी फ्रिक्वेंसी है।
जी।
तो हमको यहाँ पर इसका सीक्रेट्स इस तरह से लेना चाहिए कि अच्छे लोगों का हमेशा विरोध होता है और आप जब भी कोई अच्छा काम करने जाओगे तो लोग विरोध करेंगे, क्योंकि ये इटरनल वॉर है बिटवीन गुड एंड इविल। तो उस समय अपनी एनर्जी को पॉजिटिव रखना है। हालांकि ये कठिन है, बोलना बहुत ईजी है, लेकिन जितना हम मेडिटेशन करेंगे उतनी हमारी ये एनर्जी पॉजिटिव रहेगी और फिर हम दूसरों के लिए रोल मॉडल रहेंगे।
हुँ।